नमस्कार, ये पाइल्स ज़िंदगी भर रहेगा। जी हाँ, ये टॉपिक देख के आप बोल रहे होंगे ऐसा कौन सा पाइल्स है जो ज़िंदगी भर रहेगा। एक ऐसा पाइल्स है अगर ये आपको हो जाए तो वो इतने लंबे समय तक आपके शरीर में बना रहेगा कि आप जब तक इसका प्रॉपर ऑपरेट ऑपरेट नहीं कराते ये जाता ही नहीं है। और वो वाला पाइल्स या फिर अर्श है कफज अर्श। लास्ट दो वीडियोस में हमने बात की थी वात के कारण होने वाले पाइल्स पे और पित्त के कारण होने वाले पाइल्स पे। आज हम बात कर रहे हैं कफ के कारण। अगर आपके शरीर में कफ बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाएगा और उसके कारण अगर पाइल्स होगा तो वो क्यों आपको एकदम लंबे समय तक बना रहेगा, क्यों होता है, क्या गलती लोग करते हैं, उसके लिए क्या डाइट और मेडिसिन ayurveda में बोली है, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में। और आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे पाइल्स के बारे में जो कि बहुत लंबे समय तक शरीर में बना हुआ रहता है। इसके दो तीन और खास लक्षण ayurveda में बोला है। पहला कि बार बार उस जगह पे टच करने का मन करेगा। जी हाँ, स्पर्श प्रिय ऐसे करके एक शब्द आया है। तो ऐसे लोग जिनको पाइल्स अगर आपको हो गया है और बार बार वहाँ पे छूना अच्छा लगता है, मतलब कई लोग आपने देखा होगा कि बैठे हैं और बार बार उस जगह पे हाथ टच करते रहते हैं, तो थोड़ा मीठी खुजली जिसको बोलते हैं कि बार बार वहाँ पे ईचिंग करने का मन करेगा, बार बार वहाँ पे टच करने का मन करेगा, तो इसका मतलब है कि आपको कफ के कारण या कफज पाइल्स हुआ है, कफ शरीर में बढ़ बढ़ के उसने आपको पाइल्स कर दिया है। ये दो खास लक्षण रहेंगे, एक वहाँ पे मीठी खुजली होना और बार बार वहाँ पे टच करने का मन करना पाइल्स वाली जगह को। फिर ये क्यों लंबे समय तक बना हुआ रहता है, क्योंकि इसको महामूलम बोला है। महामूलम मतलब एक तो इसका साइज भी बड़ा रहेगा, एकदम डीप रूटेड रहेगा, ठीक है। वातज पाइल्स कैसे है, सुपरफिशियल बहुत बार होते हैं, पर ये वाला जो पाइल्स है वो एकदम डीप से डीप ये वाले पाइल्स होते हैं और इनका आकार भी बहुत बड़ा होता है। जैसे कि आपने ये फणस, फणस जिसको कटहल बोलते हैं, उसका आपने फल जो उसके बीज होते हैं उस टाइप के इतने मोटे मोटे ये वो होते हैं। और जब भी, भी इस अगर आपको ये पाइल्स आप टच करेंगे तो हमेशा आपको लेटरिन के एरिया में थोड़ा सा गीलापन, वहाँ पे खुजली, वहाँ पे हमेशा गीलापन, चिकनापन, भारीपन, इस टाइप की फीलिंग लगेगी। कई बार तो ऐसे लगेगा कि आपका जो गुदा मार्ग है वो पूरे का पूरा निकल के बाहर आ जाएगा, या लेडीज़ है तो उनको ऐसे लगेगा कि उनका यूट्रस बाहर आने वाला है। तो इस तरह का बहुत ज़्यादा भारीपन फील होना, ये लक्षण है कफ के कारण होने वाले पाइल्स के। और कुछ लक्षण ayurveda में इसके बोले हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा थूक बनना, बहुत ज़्यादा सलाइवेशन होना, ठीक है, अरुचि, भूख नहीं लगना, बहुत ज़्यादा कफिंग वफिंग होना। और एक खास लक्षण इसमें बोला है वो है नपुंसकता। जी हाँ, अगर आपको पाइल्स हुआ है कफ के कारण और उस पाइल्स के कारण आपको अगर आपकी सेक्सुअल लाइफ एकदम जीरो हो गई है, तो आप कितने भी ऐसे जो सेक्सुअल टॉनिक मार्केट में मिलते हैं कि ठीक है मैं शतावरी, अश्वगंधा, विदारी, शिलाजीत, कौच बीज, मकर ध्वज और जो भी है मनमंत रस वस पुष्प धनवान वस सब खा लेता हूँ, आपको जितना खाना है खा लीजिए, आपको तब तक आपकी जो सेक्सुअल लाइफ ख़राब हुई कि मतलब आपका पार्टनर रहेगा बट आपको रिलेशन बनाने का ही मन नहीं करेगा, संबंध बनाने का ही मन नहीं करेगा। ऐसा तब होगा जब आपको कफ के कारण या तो आपको ग्रहणी हुई है, पेट खराब हुआ है, या कफ के कारण अगर आपको पाइल्स हुआ है, तो ऐसे में आपको वो जो कफ के कारण हुआ पाइल्स है वो ठीक करना पड़ेगा, तो ही जाके आपको ये जो नपुंसकता वाली प्रॉब्लम है वो ठीक होगी, वरना आपको बिल्कुल आराम नहीं होगा। तो अगर आपको ऐसे था कि पहले सब कुछ प्रॉपर अच्छे से चल रहा था बट कुछ समय से पाइल्स हुआ है और उसके कारण आपकी सेक्सुअल लाइफ ख़राब हुई है, तो पहले आपको ये, इसका मतलब है कि ये कफज अर्श है, कफ के कारण हुआ पाइल्स है और उस पाइल्स को आपको ठीक करने की ज़रूरत है। और कफ के कारण हुए हुए पाइल्स में आपको जो मल होगा वो एकदम चिक्कट होगा, एकदम। एक तो खाना आपका हजम नहीं होगा, ऐसे लगेगा कि खाने के जो कुछ भी पार्टिकल्स है वो लेट्रिन से ही निकल रहे हैं, और एकदम चिकनापन, ऐसे लगेगा कि लेट्रिन से आपको तेल घी चिक्कट चिक्कट ही गिर रहा है। कई लोग तो बोलते हैं कि जो जिस जगह पे वो रहता है, मतलब मल द्वार जहाँ पे भी स्टूल गिरता है, वो एरिया एकदम चिकना चिकना, ऐसे लगता है किसी ने तेल गिराया हो। या जो लोग हाथ से जब क्लीन करते हैं तो क्लीन करने के बाद वहाँ पे भी ऐसे लगेगा कि जैसे घी या तेल में हाथ डाला है, इतना ज़्यादा लैट्रिन में आपको चिकनापन देखने मिलेगा। इस तरह के लक्षण है, मतलब आपको कफज अर्श हुआ है। अब ये होता किसे है, तो इसकी कुछ गलतियां बोली है, मतलब ऐसे लोग जो ये वाली गलतियां करते हैं जो ayurveda में बोली है, उन्हें ये कफ के कारण पाइल्स होता है। गलतियों में सबसे पहला, जिनको बहुत ज़्यादा मीठा पसंद है, मीठा मतलब ऐसे लोग कि बस मीठा ही उनकी ज़िंदगी है, तो खाने के पहले गुलाब जामुन, हलवा, स्वीट वीट पसंद है, खाना खाने के बाद चॉकलेट्स पसंद है, रसमलाई, रसगुल्ला या फिर जलेबी, इमरती, इस तरह की जिनको बहुत ज़्यादा मीठा खाना जिनको पसंद है, उन सारे लोगों को ऐसा होता है। जिनको दिन में सोने की बहुत ज़्यादा आदत है कि खाना खाया, बिस्तर मिला, बस फ्लैट हो गए, तो दिन में सोने की आदत है तो स्पेशली वो आपके रक्त और मांस ये दो धातु को ख़राब करता है। और जो पाइल्स है वो आपका रस धातु, मांस धातु, मेद धातु, इन धातुओं के खराब होने के कारण पाइल्स या अर्श होता है। तो दिन में सोना और मीठा खाना ये एक बहुत बड़ा कारण है। फिर ayurveda में इसके कारण बताते हुए बोले हैं कि जिनको बहुत ज़्यादा चिकने आइटम खाने पसंद है, कि मायोनीज पसंद है, पनीर पसंद है, ठीक है, खाने में बहुत ही ज़्यादा जिनको तेल पूरी पराठा के बिना मतलब सब चलता ही नहीं, ये सारे आइटम अच्छे हैं, बट जिनको अति करने की आदत है कि डेली व्यायाम व्यायाम कुछ करते नहीं, ऐसे लोग जिनको बिल्कुल भी एक्सरसाइज पसंद नहीं है, व्यायाम नाम से ही जिनकी दुश्मनी है, ठीक है, बस हैवी से हैवी जितना कुछ है नरिशमेंट के टाइम पे भारी आइटम खाते हैं, लंबे समय तक बैठे हुए रहते हैं, कोई एक्टिविटी नहीं करते, ऐसे लोगों को कफ वाले पाइल्स बहुत होते हैं। ayurveda में इसका ऐसा एक्सप्लेनेशन बोला है कि जिनको बिस्तर बहुत पसंद है और जिनको बैठे रहना, सुखासन बोला है कि बस मज़े से बैठे रहना बिस्तर पे, या लंबे समय तक जिनको डले रहना। आपने ऐसे लोग देखा होगा कि वो दिन में मतलब जो उनका बिस्तर होता है उसी पे चाय भी करते हैं, उसी पे खाना भी खाते हैं, उसी में डिनर भी करते हैं, नाश्ता भी वहीं पे होता है। दिन भर लैपटॉप या कुछ लेके उसी पे बैठे रहते हैं, हिलते बिल्कुल नहीं है। केवल गलती से यूरिन लैट्रिन जाने के लिए उठना पड़ा तो उठना पड़ा, वरना कंटिन्यू सिटिंग सोना ये पोस्चर में जो रहते हैं ऐसे लोगों को कफ के कारण पाइल्स होता है। और दो तीन कारण और दो तीन कारण बोले हैं, जैसे कि अचिंता, मतलब जिनको लाइफ में कोई टेंशन नहीं है, मस्त आश्चम सुखम स्वप्नम सुखम, मजे से खाना मजे से सोना है। और जो बहुत ज़्यादा ठंडी जगहों पे रहते हैं, बर्फ़ वर्फ वाली जगहों पे, ऐसे लोगों को ये तकलीफ होती है। तो इसमें कर क्या सकते हैं हम ayurveda में? सबसे पहले जब पेशेंट आता है तो उसकी ऐसी डिटेल हिस्ट्री लेते हैं, फिर प्रोक्टोस्कोप जो होता है उससे डालकर अंदर पूरा चेक करते हैं कि भाई पाइल्स कहाँ कहाँ है, कौन कौन से एंगल पे, कितनी मात्रा में हुआ है, केवल बाहर है कि अंदर है, इस तरह का चेकअप करते हैं। और ऐसे पेशेंट के लिए हम क्षार औषधियाँ बहुत यूज़ करते हैं। ऐसी औषधियाँ जो कि गर्म होती है, जैसे कि यव क्षार है, षड्जी क्षार है, ठीक, तो उनको इंटरनली भी हम यूज़ करते हैं। और क्षार सूत्र, वहाँ वहाँ पे जो क्षार वाला धागा होता है वो बांध के फिर उस पाइल्स को जड़ से मूल से ख़त्म करने का जो भी ट्रीटमेंट है हम हमारे क्लिनिक या फिर आयुर्वेदिक पैथी में हम ये करते हैं। आप घर पे क्या कर सकते हैं, तो सिंपल सी बात है कि ये कफ के कारण, एक्स्ट्रा ओवर नरिशमेंट के कारण होने वाला पाइल्स है, तो आपको एक्सरसाइज इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। आपको किसी ना किसी टाइप के व्यायाम आपको ज़रूर करना चाहिए। खाने में जो रुक्ष चीज़ें हैं, ड्राई चीज़ें हैं, वो डेफिनेटली इंट्रोड्यूस करनी चाहिए। अब जितने भी टाइप के आपको मिलेट्स मिलते हैं आजकल, जो कोदो है, सावा है, रागी है, फॉक्स मिलेट्स है, बनियार्ड मिलेट्स है, तो ऐसे बहुत सारे आजकल मिलेट्स नाम से जो मिलते हैं उनको ayurveda में शुद्ध धान्य बोला है। वो रुक्ष होते हैं, ड्राई होते हैं, उनको उनकी रोटी वोटी खाना चालू कीजिए। गेहूं और चावल ये दो चीज़ें आपको बंद करनी चाहिए और जौ, ज्वार, बाजरा, मिलेट्स इन सब की रोटी खानी चाहिए। सब्जी में जो सूरण होती है वो सबसे बेस्ट सब्जी है, गर्म होती है नेचर में। और इस तरह के जो मोटे मोटे बड़े बड़े पाइल्स हुए हैं जिसको बार बार खुजलाने का मन करता है, ये सब्जी उस पर बहुत अच्छा काम करती है। तो सूरण की सब्जी बनाकर हफ्ते में तीन से चार बार खाइए। नहीं आता तो YouTube YouTube पे देख लीजिए कि कैसे सूरण की सब्जी बनाई जाती है। वो सब्जी खाना आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। बैगन का भरता या बैगन की सब्जी बनाकर खाना भी आपके लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है। जो सहजन होते हैं, जिसको मोरिंगा भी बोलते हैं, ये मोरिंगा उसके पत्तों को बोलते हैं, और ड्रम स्टिक जो होता है, आप लोग ने कई बार सांभर खाते होंगे तब आप देखा होगा, तो उसकी सब्जी बनाकर खाना या उसको हम दाल में ऐसे मान देते हैं और फिर दाल के में उबालते हैं और फिर उसका जो अंदर का पार्ट है खा के उसकी लकड़ी फेंक देते हैं। तो ये सारे के सारे आइटम गर्म होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, ये आप ले सकते हो। छाछ पी सकते हो जिसमें पूरे का पूरा मक्खन जिसका निकाला हुआ हो, तो एकदम पतली छाछ जो होती है कि जिसमें पानी डालकर, जैसे कि सौ ग्राम दही है, तो थोड़ा पानी डालो उसमें 50 से 100 एमएल और एकदम अच्छे से ऐसे ऐसे उसको करो, चर्निंग करो, फिर उसका मक्खन निकाल लो और जो एकदम पतली सी छाछ रहेगी उसमें त्रिकटु, त्रिकटु मतलब सौंठ, काली मिर्च, पिपली, ये वाला पाउडर कोई भी आयुर्वेदिक शॉप में आपको मिल जाएगा, त्रिकटु पाउडर या किराने की दुकान पे भी मिल जाएगा। तो एक से दो चुटकी त्रिकटु पाउडर, थोड़ा सा शहद मिलाकर ये वाली आप छाछ खाने में लेते हैं तो आपका पेट अच्छे से साफ़ होगा, मल में जो चिकनापन है वो कम होने में मदद मिलेगी। खाना खाते समय बीच में जो बेल का पाउडर मिलता है वो बहुत अच्छा होता है, रुक्ष होता है, गर्म होता है, तो पाठा पाउडर जो मिलता है वो आधा चम्मच, बेल का पाउडर आधा चम्मच खाना खाते समय बीच में आप ले सकते हैं। बनी बनाई मेडिसिन चाहिए तो चित्रकादि वटी जैसी जो औषधियाँ हैं जो कि क्षार होता है वो खाना खाने के पहले एक एक गोली सुबह शाम तीस चालीस दिन के लिए यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पे बटर मिल्क तक्र के से बनने वाला तक्रारिष्ट नाम का एक औषधि मिलता है, वो खाना खाने के बाद ट्वेंटी ट्वेंटी एम एल, बीस बीस एम एल सुबह शाम ले सकते हैं। ऐसे बहुत सारे प्रयोग आप कर सकते हैं या बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं जिससे कि ये जो कफ के कारण आपको पाइल्स हुआ है वो कम होने में टेम्पररी घर पे जो आपको मतलब रिलीफ चाहिए तो वो रिलीफ देखने मिलेगा। खाने में सरसों का तेल यूज़ करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और मिल्क प्रोडक्ट तक्र को, बटर मिल्क को छोड़ के बाकी सारे मिल्क प्रोडक्ट्स आपको अवॉइड करना चाहिए। दिन में अगर सोने होने की आदत है तो वो आपको कम करना चाहिए। और एक कमाल की दवा है, आप में से ऐसे लोग जो कि गौमूत्र का प्रयोग करते हैं, ऐसे लोग, गौमूत्र क्या है, गर्म है, उष्ण है, तो हरड़ उष्ण है और गौमूत्र गर्म है, तो गौमूत्र हरितकी नाम की दवा मिलती है, वो बहुत अच्छा, सबसे अच्छी दवाई है जो कफ के कारण बढ़ा हुआ मोटा पाइल्स है उसमें काम करता है। या फिर आप हरड़ का पाउडर वन फोर्थ लेके जो गौमूत्र होता है वो दस से पंद्रह एम एल की मात्रा में आप ले सकते हैं। जिनको गौमूत्र नहीं पसंद या किसी कारण से नहीं ले सकते हैं वो डायरेक्ट हरड़ का पाउडर भी वन फोर्थ चम्मच गुड़ के साथ थोड़ा सा मिलाकर खाने के पहले आप ले सकते हैं पाइल्स की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। लोकली अगर आपको बहुत ही ज़्यादा चिकनापन है तो वहाँ पे काशी सादी नाम का एक तेल आता है, वो तेल आप लगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। बाकी आपके लिए और कौन से पंचकर्म सूटेबल रहेंगे, कौन से टाइप के प्रॉपर मेडिसिन्स रहेंगे, आप अपने नज़दीकी जो आयुर्वेदिक सेंटर या आयुर्वेदिक डॉक्टर होंगे उनको दिखा दीजिए, वो चेक करके आपको मतलब देखेंगे कि इतना कफ क्यों बढ़ा है और उसमें क्या डाइट और मेडिसिन्स लेना चाहिए। तो ये तो था कफज पाइल्स या कफ के कारण होने वाले अर्श के बारे में, जो कि बहुत लंबे समय तक बना रहता है, ज़िंदगी भर पड़ा हुआ वैसे का वैसे ही रहेगा, ऐसा जिद्दी ये होता है। और इसके कारण नपुंसकता होना, बार बार खुजली होना, बार बार टच करने का मन करना, ऐसे कई सारे सिम्टम्स देखने मिलते हैं। तो ये तो था वात, पित्त और कफ के कारण हमने अलग अलग पाइल्स के बारे में बात की। ये सारे वीडियोस आपको कैसे लगे आप कमेंट करके बता सकते हैं। आगे तीनों दोष मतलब वात, पित्त, कफ तीनों खराब हो गए तब उसके कारण जो पाइल्स होता है वो क्यों होता है, उसके लिए क्या-क्या करना चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।